गवर्नमेंट के द्वारा एथोराइज जो ड्राइविंग स्कूल्स होते हैं उनमें इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स की motor insurance पॉलिसी कैसी रहती है, Insurance कंपनीज Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स को रिस्क कवर देने के बदले में कितना एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज करती हैं और वो कौन से व्हीकल्स होते हैं जो Driving Tuition में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। आज इन्हीं सभी सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो में देने वाला हूं। मैं हूं आपके साथ Nitin Pal और आप देख रहे हैं INSURANCE GURU. तो फ्रेंड्स, जो Driving Tuition के लिए इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स होते हैं वो यूं तो नॉर्मल व्हीकल्स ही होते हैं, लेकिन फ्रेंड्स उसमें कुछ मैकेनिकल चेंज करवाने के बाद ही गवर्नमेंट हमें परमिशन देती है कि हम उन व्हीकल्स को Driving Tuition के लिए इस्तेमाल कर सकें। और फ्रेंड्स, Insurance कंपनीज भी एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज करती हैं इन Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स को रिस्क कवर देने के बदले में। तो फ्रेंड्स, चलिए ले चलता हूं मैं सीधे आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। डिटेल में मैं वहां आपको बताऊंगा कि Insurance कंपनीज कितना एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज करती हैं हमारे Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स को रिस्क कवर देने के बदले में। आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स की, चाहे वो प्राइवेट कार्स हैं, गुड्स कैरिंग व्हीकल हैं या फिर पैसेंजर कैरिंग व्हीकल्स हैं जिनमें बसेस भी शामिल रहती हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं कि जो ड्राइविंग स्कूल्स होते हैं, Driving school में जो व्हीकल इस्तेमाल होते हैं, जो वाहन इस्तेमाल होते हैं, वो आरटीए द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं। तो फ्रेंड्स, आरटीए जिन व्हीकल्स को परमिशन देता है वो ही वाहन जो है वो हम Driving Tuition के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अब उन वाहन में हमें क्या चेंजेस करानी पड़ती हैं ये मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, जो वाहन Driving Tuition के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं उसमें प्रशिक्षु यानी कि जो सीखने वाला है और उसके साथ एक पेशेवर ड्राइवर जो कि एक्सपर्ट ड्राइवर होगा वो होना चाहिए, और उसके साथ व्हीकल में जो है वो ड्यूल क्लच और ड्यूल ब्रेक, ये सारे के सारे सिस्टम जो है, मैकेनिकल सिस्टम जो है वो Driving Tuition वाले व्हीकल्स में इंस्टॉल करवाना जरूरी है। तो फ्रेंड्स, जिस वाहन में आरटीए के अनुसार, उनके नॉर्म के अनुसार, नियमानुसार ड्यूल क्लच और ड्यूल ब्रेक सिस्टम इंस्टॉल किए होते हैं, आरटीए उन्हीं को परमिशन देता है। उसी तरह Insurance कंपनीज ने भी अपने नियम बनाए हैं, वो कुछ एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज करने के बाद Driving Tuition वाले व्हीकल को रिस्क कवर देती हैं। तो फ्रेंड्स, अब आइए आगे हम बात करते हैं कि Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स के लिए Insurance कंपनीज कितना एक्स्ट्रा प्रीमियम हमसे चार्ज करती हैं ताकि Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स को रिस्क कवर दिया जा सके।
तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि Driving Tuition देने वाला व्हीकल प्राइवेट व्हीकल है तो फ्रेंड्स उसकी Insurance में ओडी प्रीमियम पे हमें 60 प्रतिशत लोडिंग लगेगी, यानी कि ओडी प्रीमियम पे 60 प्रतिशत हमें एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करना पड़ेगा। लाइबिलिटी प्रीमियम वही रहेगा जो कि एक प्राइवेट व्हीकल का रहता है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह बात करें कि अगर Driving Tuition देने वाला व्हीकल पैसेंजर कैरिंग व्हीकल है, यानी कि सवारियाँ ढोने वाला व्हीकल है, तो उसमें भी हमें जो ओडी प्रीमियम होगा, ओडी प्रीमियम पे हमें 60 प्रतिशत लोडिंग लगेगी, यानी कि ओडी प्रीमियम का हमें 60 प्रतिशत जो है वो एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। लाइबिलिटी प्रीमियम वही रहेगा सेम, ओडी और लाइबिलिटी का टोटल हमारा टोटल प्रीमियम आएगा। उसी तरह फ्रेंड्स, अगर जो प्रशिक्षण देने वाला व्हीकल है, Driving Tuition देने वाला व्हीकल है, वो गुड्स कैरिंग व्हीकल है, तो सेम उसी तरह हमें ओडी पोर्शन पे, ओडी प्रीमियम पे हमें 60 प्रतिशत लोडिंग लगेगी, 60 प्रतिशत एक्स्ट्रा प्रीमियम पे करना पड़ेगा। लाइबिलिटी प्रीमियम वही रहेगा जो कमर्शियल व्हीकल का रहता है, जैसे पैसेंजर व्हीकल में हमने देखा, और इन सब का टोटल मिला के इनमें जीएसटी ऐड करने के बाद हमें जो है वो फाइनल प्रीमियम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, जीएसटी सभी Insurance प्रीमियम में ऐड किया जाएगा। अब फ्रेंड्स आगे बात करते हैं हम थ्री व्हीलर ऑटो रिक्शा की और मोटराइज्ड टू व्हीलर की। तो फ्रेंड्स इसमें थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, जैसे हमें ओडी पोर्शन पे 60 प्रतिशत लोडिंग देनी पड़ती है, उसी तरह हमें इसके लाइबिलिटी प्रीमियम पे भी 60 प्रतिशत लोडिंग देनी पड़ेगी, यानी कि ओडी पोर्शन और लाइबिलिटी पोर्शन दोनों पे हमें 60 प्रतिशत लोडिंग देने के बाद थ्री व्हीलर ऑटो और मोटराइज्ड टू व्हीलर का Insurance प्रीमियम मिलेगा, यानी कि थ्री व्हीलर और मोटराइज्ड टू व्हीलर के Insurance प्रीमियम जो है वो ज़्यादा रहेंगे। जैसा हमने देखा कि private vehicles, goods carrying vehicle और पैसेंजर कैरिंग व्हीकल अगर Driving Tuition के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं तो हमें वहाँ लाइबिलिटी प्रीमियम पे जो है वो एक्स्ट्रा लोडिंग नहीं देनी पड़ रही थी, लेकिन थ्री व्हीलर और मोटराइज्ड टू व्हीलर के केस में हमें लाइबिलिटी प्रीमियम पे भी एक्स्ट्रा लोडिंग देनी पड़ेगी, तभी हमें Insurance कंपनी इनका बीमा करके देगी।
तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स की motor insurance पॉलिसी कैसी होती है, उसमें कितना एक्स्ट्रा प्रीमियम चार्ज किया जाता है और वो कौन-कौन सी चेंजेस होती हैं जो कि एक Driving Tuition में इस्तेमाल होने वाले व्हीकल्स में की जाती हैं, ये बताया। आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप मुझे comment section में जरूर बताइएगा। इस वीडियो से रिलेटेड, Insurance से रिलेटेड, व्हीकल से रिलेटेड अगर आप कुछ जानना चाहें तो वो भी मुझसे comment section में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही है, जल्द एक नए टॉपिक के साथ एक नए वीडियो के साथ आपसे मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।